हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Roopam Arya education for you पर। बच्चों, आज हम लोग Determiners पर बेस्ड कुछ सेंटेंसेस पढ़ेंगे। इन सेंटेंसेस में कुछ एरर्स हैं और आपको उन एरर्स को फाइंड आउट करना है और फिर उनको करेक्ट करना है। राइट यूज ऑफ Determiners से संबंधित वीडियो मैंने अपने YouTube channel Roopam Arya education for you पर डाल दिया है। यदि आपने उसको ना देखा हो तो अवश्य देख लें और यदि आप चैनल पर नए हो तो इसे अवश्य सब्सक्राइब कर लें। ओके, बेहद ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर है आपके इंग्लिश लैंग्वेज का। तो आइए शुरुआत करते हैं वेरी फर्स्ट सेंटेंस से। तो बच्चों, पहला सेंटेंस है much stories were written by them. इसमें देखें इस सेंटेंस को कि इसमें फॉल्ट क्या है, तो आप पाएंगे कि बच्चों इसमें देखें, इसमें मच शब्द का प्रयोग जो है ये गलत है, क्योंकि इसके बाद जो नाउन आया हुआ है, स्टोरी आया हुआ है, ये स्टोरी आपका काउंटेबल नाउन है और काउंटेबल नाउन के पहले मैनी का प्रयोग करते हैं और जबकि मच का प्रयोग अनकाउंटेबल नाउन के पहले किया जाता है। यानी अगर यहाँ पर स्टोरी के स्थान पर अनकाउंटेबल नाउन होता तो ये करेक्ट होता, लेकिन स्टोरी आपका काउंटेबल है इसलिए मच का प्रयोग गलत है, मैनी होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट है बच्चों, he has not got some roses in the garden. यहां पर भी देखें बच्चों, he has not got some roses in the garden. यहाँ रोजेज आपका काउंटेबल नाउन है और बच्चों इसके पहले सम एडजेक्टिव का प्रयोग किया गया है। बच्चों ये एडजेक्टिव का भी काम करता है और डिटरमिनर का भी काम करता है। तो सम का प्रयोग बच्चों हम विशेषकर अफर्मेटिव सेंटेंस के पहले करते हैं और जब सेंटेंस हमारा नेगेटिव हो जाता है तब इसके और निगेटिव और इंट्रोगेटिव, अगर इंट्रोगेटिव निगेटिव है तो उसके साथ में हम एनी का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर सम के स्थान पर एनी का प्रयोग किया जाएगा। Okay, would you like any more biscuits. बच्चों जब यहाँ पर देखें ये सेंटेंस इंट्रोगेटिव है, वैसे जनरल रूल के अनुसार यहाँ पर एनी का प्रयोग सही होता, लेकिन जब इच्छा या लाइकिंग पूछी जाती है, वाक्य भले ही इंट्रोगेटिव हो, एक प्रकार से प्लीज या रिक्वेस्ट का भाव जब व्यक्त हो, इसमें जैसे प्लीज या रिक्वेस्ट का भाव व्यक्त हो इंट्रोगेटिव सेंटेंस के द्वारा, तब वहां पर सम के स्थान पर, वहां पर एनी के स्थान पर सम का प्रयोग करेक्ट होता है। इसलिए बच्चों यहाँ पर एनी के स्थान पर हम सम का प्रयोग करेंगे। ओके, इसी तरह से नेक्स्ट देखें बच्चों, this is my and that is yours. यहाँ लास्ट के सेंटेंस में देखें बच्चों, that is जो आपका बी वर्ब्स है, इसके बाद में आपका पोसेसिव प्रोनाउन आया है और ये पोसेसिव प्रोनाउन कॉम्प्लीमेंट के रूप में कार्य करता है। तो इसी तरह से दिस इज माई, यहाँ इज के बाद में आपको पोसेसिव कॉम्प्लीमेंट यानी पोसेसिव का प्रयोग करना चाहिए जो कॉम्प्लीमेंट क्या काम करे। बच्चों आपका पोसेसिव भी, माई भी पोसेसिव है, लेकिन ये कॉम्प्लीमेंट का काम नहीं कर सकता, कॉम्प्लीमेंट का काम माइन करता है। ओके, इसलिए यहाँ माई के स्थान पर माइन होना चाहिए। नेक्स्ट है बच्चों, please bring me other pen. देखिए बच्चों, अदर होता है बिल्कुल अलग से एक अलग पेन या दूसरा पेन जो कि कलम आपके पास है उससे क्वाइट डिफरेंट हो, लेकिन जो कलम आपके पास है अगर उसी तरह का और कलम चाहिए तब बच्चों यहाँ पर अदर के स्थान पर एन अदर लगना चाहिए। तो अदर के स्थान पर एन अदर का प्रयोग सही होगा। इसी तरह से नेक्स्ट है बच्चों, दे वांट मच प्लेयर्स। बच्चों बिल्कुल देखें, प्लेयर्स आपका काउंटेबल नाउन है, इसलिए इसके पहले मच का प्रयोग गलत है, इसके पहले प्रयोग होना चाहिए मैनी का। ओके, इसी तरह से बच्चों नेक्स्ट सेंटेंस है he has many money. Money देखिए बच्चों आपका अनकाउंटेबल नाउन है, अगर रुपीज होता तो ये काउंटेबल होता, मनी आपका अनकाउंटेबल है, इसलिए यहाँ पर मच का प्रयोग होना चाहिए। The horse is a faithful animal. देखिए बच्चों यहाँ पर किसी भी हार्स की बात की जा रही है, यानी तो डिफिनिट किसी हार्स की बात नहीं की जाती है, इसलिए द के स्थान पर बच्चों ए का प्रयोग होना चाहिए। A horse is a faithful animal. Okay, इसी तरह से बच्चों this is a boy who always tells a lie. यहाँ पर बच्चों ए का प्रयोग गलत है, क्योंकि यहाँ पर हम उस बॉय को क्वालिफाई करते हैं या पार्टी पर्टिकुलराइज करते हैं, इसलिए इसके पहले जो आपका डिटर्मिनर प्रयोग होगा वह प्रयोग होगा द. तो दिस इज द बॉय, उस लड़के के ऊपर जोर देकर के बात की जा रही है, और अगर हम ए रखें तो ये इनडिफिनिट हो जाता है, ये इनडिफिनिट आर्टिकल हो जाती है, जबकि वो लड़का सामने है, समक्ष है और उस पर जोर दर करके बात की जा रही है, इसलिए यहाँ द का प्रयोग सही होगा।
I saw a moon in the sky. बच्चों देखें, मून और स्काई ये आपके नेचुरल ऑब्जेक्ट्स हैं और अप, अपने आप में अकेले हैं। तो जो चीज़ें अपने आप में अकेले नेचुरल ऑब्जेक्ट होती है उसके पहले द आर्टिकल लगता है। ओके, नेक्स्ट है I found it as an useful. देखिए बच्चों, ये आपका एन आर्टिकल भी है और इसे आप डिटर्मिनर भी कह सकते हैं। तो बच्चों, इसका अगर हम यूजफुल का प्रोनाउंसिएशन देखें, उच्चारण देखें, तो यूजफुल या से शुरू होता है, जो कि अपने आप में एक व्यंजन है, कॉन्सोनेंट है, इसलिए आप एन ना लगा के ए लगाएंगे। आप यू के अनुसार मत जाइए, यू अक्षर भले ही आपका वावेल है, लेकिन इसका जो प्रोनाउंसिएशन उच्चारण है वो या से शुरू होता है, जो कि कॉन्सोनेंट है। ओके, इसी तरह से बच्चों आपका जो नेक्स्ट सेंटेंस है लास्ट इस पेज का, वो ट्वेल्थ सेंटेंस है, the better you think a wiser feel you become will you become. तो यहाँ पर बच्चों जब इस तरह के वाक्य होते हैं, दो वाक्य होते हैं और किसी एक वाक्य कंपैरेटिव डिग्री हो, दोनों वाक्यों में एक साथ यूज किए गए हो, कंपैरेटिव डिग्री लगी हो, तो दोनों के साथ में कंपैरेटिव डिग्री के पहले द का प्रयोग होता है, ए का प्रयोग गलत है, इसलिए ये वाइजर के स्थान पर द का प्रयोग होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट है बच्चों thirteenth sentence, see here, Sunny travels to school by a school bus. बच्चों जब किसी साधन के पहले कोई एडजेक्टिव के रूप में नाउन आ जाता है, ये स्कूल बस, बच्चों यहाँ स्कूल आपका वैसे जनरली नाउन है, लेकिन जब ये किसी नाउन के पहले यूज हुआ है तो ये एडजेक्टिव का कार्य करता है। ओके, तो ऐसी स्थिति में the school bus ये एक पर्टिकुलर साधन, पर्टिकुलर यूज के लिए है, इसलिए इसके पहले ए का प्रयोग गलत है, the school होना चाहिए, बाय the school bus. इसी तरह से नेक्स्ट है बच्चों, we all need to move from one place to other, एक स्थान से दूसरे स्थान को, यानी बच्चों यहाँ पर देखिए वन माने एक स्थान से दूसरे स्थान को, तो इसके अदर का प्रयोग यहाँ गलत है, यहाँ पर एन अदर का प्रयोग होना चाहिए। ओके, तो long long ago there were none, means of transport. None बच्चों प्रयोग करते हैं नो वन, विशेष करके पर्सन्स के लिए, लिविंग बींग्स के लिए। यहाँ पर नन का प्रयोग आप ना करें, गलत होगा। There were no means of transport, यहाँ पर नो का प्रयोग सही होगा। ठीक, ओके बच्चों, इसी तरह से नेक्स्ट है air transport is a quickest means of transport. यहाँ पर बच्चों देखें ए आपका डिटर्मिनर जो है ये क्विकेस्ट के पहले आया है, जो कि क्विकेस्ट आपका पॉजिटिव डिग्री है एडजेक्टिव का, और सुपरलेटिव डिग्री है बच्चों, और सुपरलेटिव डिग्री के पहले डिफिनिट आर्टिकल दा लगता है। दा आपका आर्टिकल भी है और डिटर्मिनर भी है। Can man fly like the bird. Okay बच्चों, यहाँ पर आप देखें can man fly like the bird. Okay, तो जब आप इसे देखेंगे तो पाएंगे यहाँ पर, यहाँ मैन सिंगुलर है और इसलिए ए बर्ड होना चाहिए। नेक्स्ट है बच्चों, but a man can sit in the aeroplane and fly. But a man can sit in the aeroplane लिखा हुआ है बच्चों, तो in an aeroplane. But a man can sit, एक अनिश्चित व्यक्ति की बात होती है तो आप अनिश्चित ट्रेन की भी, एरोप्लेन की भी बात करेंगे। ओके, तो यहाँ पर द का प्रयोग गलत है, एन एरोप्लेन आप लिखेंगे। Any aeroplanes are big and some are small. देखिए बच्चों, आपका ये अफर्मेटिव सेंटेंस है और इसके साथ में आप प्रयोग करेंगे डिटर्मिनर सम का प्रयोग। जैसे सम आर स्मॉल, उसी तरह से सम एरोप्लेन्स आर बिग, तो यहाँ पर एनी के स्थान पर सम का प्रयोग करेंगे। An aeroplane has two wings and one tail लिखा हुआ, एन टेल लिखा हुआ है बच्चों, तो यहाँ पर एन टेल का प्रयोग गलत है, आप ए टेल लगाएंगे क्योंकि टी आपका कॉन्सोनेंट है। इसी तरह से नेक्स्ट है बच्चों, each child needs proper education to become a good citizen. बच्चों यहाँ देखें, ईच एक आपका ये डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव है और कम संख्या के लिए ईच का प्रयोग करते हैं, और जब अधिक संख्या होती है और प्रत्येक के लिए प्रयोग करना होता है तो बच्चों ईब्री का प्रयोग करते हैं। ओके, तो यहाँ ईच के स्थान पर ईब्री का प्रयोग करेंगे, यानी व्यापक सेंस में ईब्री का प्रयोग किया जाता है और ये ईब्री का प्रयोग यहाँ करेंगे, इज़ का प्रयोग गलत होगा। ओके, तो there is hardly any sugar left in the pot. तो बच्चों इस सेंटेंस को देखें तो ये सेंटेंस पूर्ण रूप से सही है, इसमें कोई गलती नहीं है। I want these book, देखिए बच्चों यहाँ पर आप these books भी करके सही कर सकते हैं, लेकिन चूंकि आप डिटरमिनर से संबंधित, आ, एरर्स को करेक्ट कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर दीज का प्रयोग गलत है, क्योंकि इसके बाद आया नाउन सिंगुलर है, तो दीज ना करके यहाँ पर हम दिस का प्रयोग करेंगे क्योंकि बुक सिंगुलर है। लास्ट है बच्चों that birds are from Siberia. That बच्चों आपका डिटरमिनर है और दैट ये आपका सिंगुलर में आता है, जबकि बर्ड्स आपकी प्लूरल हैं, इसलिए दैट का प्लूरल बच्चों दोज होगा। ओके, इसलिए यहाँ पर दोज का प्रयोग होना चाहिए, those birds are from Siberia. Okay बच्चों, इस प्रकार से आपका ये आज का चैप्टर खत्म हुआ और I hope आपको ये समझ में आया होगा। आप शुरू से अंत तक वीडियो को देखें और हाँ, वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें, जिससे आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन शीघ्र मिल सके। Thank you for watching.